आज हम तवा पनीर बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और आपको बिल्कुल ढाबा स्टाइल और रेस्टोरेंट जैसा स्वाद मिलेगा। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपको ये बहुत ही पसंद आने वाली है। इसको बनाने के लिए मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है। आपके पास अगर लोहे का तवा हो तो लोहे का लीजिए, इसमें बहुत टेस्ट आता है। सबसे पहले हम पनीर की ग्रेवी तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने सरसों का तेल गरम कर लिया है। इसके बाद इसमें साबुत गरम मसाले ऐड करेंगे। दो तेज़ पत्ता, आधा चम्मच जीरा, चार लौंग, चार काली मिर्च, दो छोटी इलायची और आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा। सबको अच्छे से एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। मसाले जलने नहीं चाहिए, बिल्कुल गैस की फ्लेम लो ही रखेंगे। और उसके बाद रफली चॉप करी हुई दो प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा कट करा हुआ, आठ से दस कलियाँ लहसुन, दो हरी मिर्च और सबको गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज ट्रांसलूसेंट हो गई है, इसी टाइम पे हम इसमें दो टमाटर भी ऐड कर देंगे मीडियम चॉप करे हुए। टमाटरों को गलने तक अच्छे से भूनेंगे और इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं और तेल छोड़ दें। ये देखिए टमाटर अच्छे से गल गए हैं और तेल भी छूट गया है सारे मसाले से और इस तरह से इसे हम प्रेस कर देंगे और बढ़िया सा भुन गया है। इसके बाद अब हम इसे रख देंगे, ठंडा हो जाएगा। उसके बाद हम इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जो तेज़पत्ता और दालचीनी हम लोगों ने डाला था उसे निकाल देंगे। आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसे इस तरह से हम पेस्ट बना लेंगे। पनीर की ग्रेवी हम लोगों की रेडी है। अब इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। दो चम्मच देसी घी गरम करेंगे, आधा चम्मच जीरा और एक मीडियम साइज़ की प्याज। सबको ट्रांसलूसेंट हो जाने के बाद इसमें दो हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे, उसे भी भून लेंगे। प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है और इसी टाइम पे हम मसाले ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और सबको अच्छे से तेल में एक मिनट के लिए भून लेंगे। मसाले भुन गए हैं। इसी टाइम पे अब हम इसमें जो ग्रेवी तैयार करी थी, पेस्ट बनाया था, उसे ऐड कर देंगे और इसमें हम पानी डाल के सारा पेस्ट निकाल लेंगे, उसे वेस्ट नहीं जाने देंगे। इसमें हम आधा कप के करीब पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमें इसको 10 मिनट तक के लिए ग्रेवी को पकाना है। इस तरह से तवे पे ग्रेवी जब बनती है तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर और टेस्ट आता है। और ग्रेवी हम लोगों की पक गई है। इसी टाइम पे हम नमक डाल देंगे और सब ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है। अगर आपको इस टाइम पे लगता है कि ग्रेवी ठीक है तो आप गर्म पानी थोड़ा सा इसमें ऐड कर सकते हैं। ग्रेवी में अभी हम कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। उसके लिए हम एक पैन में घी गरम करेंगे और उसमें क्यूब में कटी हुई एक प्याज और एक शिमला मिर्च, उसको थर्टी सेकेंड के लिए भून लेंगे। इसको क्रंची रहने देंगे, इसे हम ज़्यादा देर पकाएंगे नहीं और इस टाइम पे हम गैस ऑफ़ कर देंगे।
ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है और इस टाइम में हम पनीर के पीसेज ऐड कर देंगे। साथ में ही आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी टाइम पे हम प्याज और शिमला मिर्च के क्यूब्स भी ऐड कर देंगे, उसे भी मिक्स कर लेंगे। रेस्टोरेंट वाला पनीर हम लोगों का रेडी है। अब ऊपर से हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे और पनीर के कुछ क्यूब ऊपर से इस तरह से क्रश करके डाल देंगे। इससे क्या होगा कि ढाबे वाला फील आएगा। और ये देखिए कितना बढ़िया सा पनीर रेडी है। इसको अब हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ज़रा सा भी मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching my video.